Assalamalaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Dosto आज हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट खबरें जो आ रही हैं वो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए फिर बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में पिछले 24 घंटे में 927 नए कोरोना वायरस के मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं, जबकि 1608 लोग ठीक हुए हैं और 12 लोगों की मौत भी हुई है। पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा मरीज रियाद के अंदर निकले हैं, जिनकी तादाद 265 है। उसके बाद मक्का मुकर्रमा 262, ईस्टर्न 128, मदीना मुनव्वरा 69, असीर 54, जाजान 36, कसीम 26, तबूक 22, हायल 19, नजरान 18, बाहा 13, नॉर्थ 8, अलजौफ में 7 केस रिकॉर्ड पर आए हैं। सऊदी अरब में इस वक्त एक्टिव केस की तादाद घटकर 8,551 तक पहुंच चुकी है, जबकि आईसीयू में जो केस है उनकी तादाद 1323 है। सऊदी अरब में अब तक 4,31,432 कोरोना वायरस के मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं, जबकि 4,15,747 लोग ठीक हुए हैं और 7,134 लोगों की अब तक मौत भी हुई है। अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के अंदर 3 सेक्टर में काम करने वाले वर्कर को जो समय सीमा दी गई थी वो एक शव्वाल से समाप्त हो गई है। तो क्या समय सीमा दी गई थी, आपको बता दें कि सऊदी अरब के अंदर बल्दिया की तरफ से ये कहा गया था कि जो होटल में काम करने वाले या रेस्टोरेंट में काम करने वाले वर्कर हैं उन तमाम लोगों को एक शव्वाल तक वैक्सीन लगवाना अनिवार्य होगा। इसके अलावा जो लोग खाने पीने की दुकानों में काम करते हैं, यानी किराना स्टोर वगैरह या फिर बाकी जो स्टॉल वगैरह हैं उसमें जो लोग काम करते हैं उन तमाम लोगों को भी वैक्सीन लगवाना ज़रूरी था एक शव्वाल तक। इसके अलावा आगे जो नाई की दुकानें वगैरह में काम करने वाले लोग होते हैं उनको भी एक शव्वाल तक वैक्सीन लगवाना ज़रूरी था। इसके अलावा जो ब्यूटी पार्लर में काम करते हैं उन लोगों को भी एक शव्वाल तक वैक्सीन लगवाना ज़रूरी था, जो कि अब समय सीमा समाप्त हो चुकी है। तो ऐसे में मिनिस्ट्री की तरफ से बताया यह गया है कि जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाया होगा एक शव्वाल तक, उन तमाम लोगों को अब अपने खुद के खर्चे पर हर हफ्ते की बुनियाद पर पीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट पेश करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाया है और इन सेक्टर में काम कर रहे हैं उन तमाम लोगों को अब हर हफ्ते की बुनियाद पर ख़ुद के ख़र्चे पर पीसीआर रिपोर्ट जो है वो जमा करवानी होगी। जबकि जिन लोगों ने वैक्सीन लगवा लिया है वो तमाम लोग अब सेफ हो चुके हैं, उनको लोगों को पीसीआर रिपोर्ट जमा नहीं करवानी होगी। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि पहले ही मैंने इस बारे में अपडेट आप लोगों को दिया था कि जो इस सेक्टर में काम करने वाले लोग हैं वो तमाम लोग कोशिश करके वैक्सीन लगवा लें, नहीं तो उन लोगों को हर हफ्ते की बुनियाद पर पीसीआर रिपोर्ट पेश करनी होगी और वो भी खुद के खर्चे पर ही आपको पीसीआर रिपोर्ट देनी होगी। तो यह एक बड़ी खबर आ रही थी, सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। जबकि अगर आपने अभी तक नहीं लगवाया है और इस सेक्टर में काम करते हैं तो आप कोशिश करके जल्द से जल्द वैक्सीन लगवा सकते हैं, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर वैक्सीन फ्री है। आप सियाती एप्लीकेशन या फिर तवक्कलना के ज़रिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपको अपॉइंटमेंट मिल जाता है आप जाकर वैक्सीन लगवा सकते हैं लगवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी सऊदी अरब के अंदर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वैक्सीन लोगों को लगाई जा रही है। तो ये दोस्तों आज की सऊदी अरब की दो बड़ी अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब के हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन जानकारी होती हैं वो आप दोस्तों के साथ शेयर की जाती रहती हैं। चलिए अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल, ओके, खुदा हाफिज़।